नमस्कार वे दुनिया समाचार में आपका स्वागत पेश हैं आज की प्रमुख खबरें आईएस आतंगवादियों ने बंब से उड़ाए सद्दाम हुसेन के आली शान महल आतंगवादी संग्ठन इस्लामिक स्टेट ने एराग के पूरु राफपती फद्दाम हुसेन के ग्रह नगर तिकरित में उनके नौ आली शान महल गुरुबार को बंब स्पोर्ट से उड़ा दिये यहाँ कुल 76 महल बंगला करत्रिम जील वबाग थे जिन में से अधिकांस दजला नदी के किनारे बने थे यहाँ उत्तरी तिकरित से सद्दाम के गाउं आउजा तक फैले थे अमेरिकी नेत्रत्तो वाली सेना ने इन्हें इरा की अधिकारियों को साफ करते थे थे पाकिूसकी सेनिकांस ने गुरुबाराग सीमायी इलाकों और आठ सीमा चोकीयों को निशाना बनाया जिसमें जम्मू जिले में अंतराफ्टी सीमा से लगा अर्निया का सबाबी शामिल है इस घटना में तीन लोग घायल हो गए हैं एक पुलिफ अधिकारी के मुताबिक पाकिस्तानी रेंजर्स ने जम्मू जिले के आरेक पुरा और अर्निया सब सेक्टर में नागरिक इलाकों और अंतराफ्टी सीमा के पास की चोपियों में छोटे हधियारों से भारी गोली बारी की और मोल्टार दा गे उन्नाओ में सेकडों नरकंकाल मिलने से संसनी उतर पुदेश के उन्नाओ पुलिफ लाइन परिसर में गुरुवार को सेकडों की संख्या में नरकंकाल मिलने से संसनी फैल गई पुलिफ अधिक शक्त एम्पी सिंग के मताबिक पहले पोस्मार्टन पुलिफ लाइन के अस्पिटाल परिशर में होता था उस समय करीब 400 सबों के विविन अंग संरक्षित किये गए थे ये गंकाल उन्हीं अंगों के फतीत होते है महत्मा गांधी को पुझे बापू को मेरी स्रधान जली मोधी ने आज शहीद दिवस पर उन सभी शहीदों को भी स्रधान जली दी जिन्होंने देश की खातिर अपने प्राण नचावत पर दिये